Hey guys welcome back to my channel. तो जब हम व्लॉगिंग स्टार्ट करते हैं स्पेशली moto vlogging तो उसमें पहला चैलेंज होता है कि कहीं फ़ोन ना गिर जाए, क्योंकि वो गिरा तो सारा ही ख़त्म। तो क्योंकि जब हम पैदल चल रहे होते हैं तो उस समय ज़्यादा चैलेंज होता नहीं है, क्योंकि आपका फ़ोन उस समय सेफेस्ट है, आपके हाथ में है, आप अच्छे से उसे कंट्रोल कर सकते हो। बट जब आप मोटरसाइकिल पर हो तो वाइब्रेशन शॉक की वजह से आपका फ़ोन गिरने का चांस ज़्यादा रहता है। तो मैंने भी सोचा कि कौन सा सेफ रहेगा। आ, मैंने सोचा कि मोटर बाइक पे लगाने वाला ऐसे स्टॉप वो ले लेंगे स्टैंड उसका, मोटरसाइकिल में लगा रहेगा। बट उसमें अगर आपकी बाइक हिली तो आपका फ़ोन पक्का गिरना है। तो मैंने सोचा ये Chest Strap ले लेते हैं, ये चेस्ट पे पूरा लगाने का, ये सेफ रहेगा क्योंकि आप बॉडी पर रहेगा तो आप, आप उसको फील कर सकते हो वाइब्रेशन को, और आप जान सकते हो कि अब ये फ़ोन गिर गिर सकता है कि नहीं। तो इस वीडियो में ये unboxing करेंगे इसी Chest Strap का, माउंट है, Chest Mount है for the phone and GoPro के लिए भी। So without any further ado let's unbox करेंगे सील इसका। अभी अभी जस्ट मैंने इसे पाया। और अगर आप इन Accessories को नीचे दिए हुए लिंक से खरीदते हैं तो चैनल को थोड़ा हेल्प हो जाता है। मैं यहाँ पर अधिकतर चीज़ें ऑनलाइन शॉपिंग करता हूँ क्योंकि ऑफलाइन में ज़्यादा मिलती नहीं है यहाँ पर सामान। मैं एक बार यूएसबी हब लेने गया था मार्केट में, तो पूरा मार्केट ढूंढा मैंने पर मेरे को नहीं मिला। तो मैंने सोचा ऑनलाइन ले लेते हैं। ओके, तो ये है मेरा, इसको डब्बे को रखते हैं साइड में। काटते वक्त ये थोड़ा कट गया, it's okay. पूरा स्ट्रैप है ये। हम्म, ये हार्ड प्लास्टिक है, as you can see that. इसके बारे में भी सभी बताते हैं, एक्सेसरी के बारे में कैसे ये लगता है, पूरा आपको देख के ही लगा के बताते हैं। तो ये काफ़ी हार्ड प्लास्टिक है, मतलब उतना भी हार्ड नहीं है, थोड़ा सा सॉफ्ट भी है, हार्ड भी है, बट ये ठीक है। ये आपके पूरे जाएगा चेस्ट पर, और ये है पूरा स्ट्रैप। और ये जो स्ट्रैप है इसका, ये कपड़े का नहीं है, पूरा इलास्टिक है, ये तो लूज़ हो सकता है, बट it's all right. मैं इसे लगाने की कोशिश करता हूँ। हाँ, तो ये कुछ इस तरीके से जाएगा I think, अगर मैं इसे पहनूँ। ओके, ये टी शर्ट की तरह आप इसे पहन सकते हो। तो ये है गाइस वो इस तरीके से कुछ आप अपने व्लॉगिंग के लिए कर सकते हो। ये गया आपके पूरे चेस्ट पर, यहाँ पर आपका फ़ोन रहेगा। काफ़ी स्टडी है क्योंकि अब अगर आप बॉडी को शॉक भी लगता है तो आपको पता चलेगा ना, बाइक में आप पता नहीं लगा सकते कब आपका फ़ोन गिर जाए। तो ये व्लॉगिंग के लिए काफ़ी मेरे को ठीक लग रहा है। और ये टी शर्ट की तरह है। और इसके साथ साथ क्या क्या एक्सेसरी मिली थी, ये है जे हुक, इसको जे हुक बोलते हैं क्योंकि इसका साइज जे टाइप का होता है। ये जाएगा आपके सीधे इसमें, और इसको टाइट करने के लिए स्क्रू है, तो इसे फिट करके देखते हैं। हम्म ओके गाइस, ये फिट हो चुका है। अब इस हुक में आप ये लगाओगे। और इससे पहले मैंने एक चीज़ मंगाया था, इसका स्क्रू जो इसके साथ लगाना था मैंने सेपरेटली ख़रीदा था, वो यहाँ पर है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दो स्क्रू है, तो इसे मैं खोल के दिखाता हूँ और आपको यहीं लगा के दिखाता हूँ Phone Holder के साथ। और अब ये जो आपका जो ये दो साइड वाले जो पिन टाइप के हैं, ये आपके जाएंगे जे हुक में इस तरीके से। ये गए इस तरीके से, यहाँ से गया। और आपका जो इसके ये जो साथ में स्क्रू मिला था इसके आप साथ टाइट कर सकते हो इसको कुछ इस तरीके से।
अब ये जो आपका बचा स्क्रू, इसमें आप अपना Phone Holder लगाओ और फ़ोन लगा दो, हो गया। ओके गाइस, तो ये है आपका Phone Holder. आप अपने Phone Holder को इस तरीके से लगाओ या फिर इस तरीके से। अगर इस तरीके से लगाते हो तो यहाँ भी जा सकता है। ओके, ये मेरे को सेफ लग रहा है। ओके गाइस, तो ये है उसका पूरा सेटअप। अब मैं इसको आपको फ़ोन में भी लगा के दिखा देता हूँ। फ्रंट कैमरा से करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। आ, मेरा रियर कैमरा ज़्यादा ठीक है तो रियर कैमरे से ही करेंगे हम। ओके, तो इसका सैंपल भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये कितना शेकी होगा। तो ये है गाइस सैंपल इसका Chest Mount Strap का फ़ोन के लिए। ज़्यादा शेकी लग रहा होगा, as you can see that. अगर आपका 60 एफ पी एस सपोर्ट करता है फ़ोन में तो लिटरली आपका काम चल जाएगा, बट ये मेरे में 30 एफ पी एस सपोर्ट करता है, तो ये जिसकी वजह से आपको ज़्यादा शेकी लग रहा होगा। ये था गाइज वो व्लॉगिंग का सेटअप Chest Mount. तो ये सेफेस्ट है अगर आप motovlogging करना चाहते हो, और या फिर आप कहीं लंबा ट्रैक पर भी जा रहे हो तो काफ़ी देर तक ट्राईपॉड हाथ में पकड़े पकड़े ऑब्वियसली दर्द होने लगेगा हाथ। तो जब आप वैसा भी कर सकते हो क्योंकि कहीं कहीं के शॉट आपको हाथ से एंगल ज़्यादा अच्छे मिलते हैं, बट कहीं अगर आप लंबे ट्रैक पर चल रहे हो तो उसके लिए ये I think ये बेस्ट होगा। इस Chest Strap में अपना GoPro या फ़ोन लगा सकते हो। फ़ोन के लिए थोड़ा आपको एक्स्ट्रा Accessories लेने होंगे, तो GoPro में भी मिलते हैं। तो, तो ये था गाइज वो chest strap for the vlogging. And video पसंद आया तो प्लीज़ यार इसको लाइक कर दीजिए, subscribe to my channel. Thank you very much for watching this video. Thanks a lot.